सब्सक्राइब कीजिए dhyeya ias channel को और बेल आइकन को दबाइए लेटेस्ट वीडियो सबसे पहले देखने के लिए।
नमस्कार, मैं सुनील वर्मा dhyeya ias team की ओर से आपका स्वागत करता हूं dhyeya tv पर। हम बात करेंगे अपने daily current affairs के प्रोग्राम पर, जैसा कि हम प्रतिदिन करते आए हैं। आज की जो प्रमुख खबरें मैं आपके साथ शेयर कर रहा हूं वह है air india को क्यों बेच रही है सरकार। देखेंगे आखिर ऐसी कौन सी कंडीशन क्रिएट हो गई है जिसकी वजह से भारत सरकार ने अब डिसाइड किया है कि वह air india में से अपना 100% हिस्सेदारी खत्म कर लेगी, अर्थात उससे अब भारत सरकार का कोई नाता रिश्ता नहीं रह जाएगा एज ए शेयर धारक के रूप में। तो पहली खबर होगी है। उसके बाद हम दूसरी जो खबर पर बात करेंगे वह होगा विरोध प्रदर्शन बनाम देशद्रोह। आपको पता है शरजील इमाम को कल गिरफ्तार किया गया है। देखेंगे क्या आरोप हैं और साथ ही साथ इन आरोपों की पृष्ठभूमि में या जो देशद्रोह का कानून है इसके पक्ष और विपक्ष में कौन कौन से तर्क दिए जाते हैं। और ये दोनों जो टॉपिक हैं आपके mains के पॉइंट ऑफ व्यू से काफ़ी इंपॉर्टेंट है। तो साथ ही साथ इसमें बहुत से ऐसी टर्मिनोलॉजी आएंगे, शब्द आएंगे जो प्रारंभिक परीक्षा के पॉइंट ऑफ व्यू से भी काफ़ी महत्वपूर्ण है। चूंकि मैं अभी दो ही खबर इसलिए ले रहा हूं कि ये जो air india वाली जो खबर है इतनी बड़ी है और इसको इतना डायनेमिक तरीके से हमें कवर करना है कि हो सकता है यही जो दो खबरें हैं हमारी 50 मिनट की खबर में कन्वर्ट हो जाए। मैं कोशिश करूंगा संक्षेप में करने की, लेकिन साथ ही साथ मेरा उद्देश्य एक चीज है, वह है आपको एग्जाम में अच्छा फील करवाना। उसके लिए मेरी जिम्मेदारी है कि मैं कोई भी चीज स्किप ना करूं जो आपके लिए एग्जाम के पॉइंट ऑफ व्यू से इंपॉर्टेंट है। इसलिए आप जब मुझसे कहते हैं कि मुझे छोटा वीडियो बनाना चाहिए तो मैं प्रयास जरूर करता हूं छोटा वीडियो बनाने का, लेकिन आप एक चीज समझिए कि कोई भी चीज अगर हम स्किप करते हैं तो इससे क्या होगा, आपका ये जो समय है, हो सकता है अगर मैंने एक फैक्ट स्किप किया, चार फैक्ट स्किप किए और उन्हीं से कोई एक फैक्ट आपसे पूछ लिया गया तो आपकी मेहनत बर्बाद हो जाएगी। इसलिए स्टूडेंट थोड़ा सा धैर्यपूर्वक हम एक एक टॉपिक को कवर करने का प्रयास करेंगे। आइए सबसे पहले हम आपको एक इमेज दिखाते हैं और यह एक इमेज है air india. हाँ, air india जो ये कंपनी है ये सिर्फ कंपनी नहीं है, इसके साथ लोगों के इमोशन जुड़े हैं। इसीलिए जब भारत सरकार ने, जैसा कि आपकी स्क्रीन पर लिखा हुआ है कि सरकार ने air india की बिक्री की घोषणा की, तो इसके विरोध में भी जो है कि क्या हो रहे हैं, बातें आ रही हैं। लोगों का इससे इतना भावनात्मक लगाव है, उसके पीछे कुछ कारण है। इस air india ने कई बार बाहर से लोगों को इंडिया लाकर छोड़ा है, बचाया, और कई बार ऐसी कंडीशन हुई है जिससे भावनात्मक जुड़ाव बढ़ता है। किस कारण से हुआ, ये सभी चीजों को हम कवर करेंगे। आइए हम अपने मिनट्स पर आते हैं। सबसे पहले जैसा कि आपकी स्क्रीन पर जो खबर है वह है कि भारत सरकार ने air india के 100% जो है कि शेयर बेचने की घोषणा कर दी है।
और अब इस तरह की सरकार क्या कर रही है, इस तरह से अपनी टोटल हिस्सेदारी को बिल्कुल समाप्त करना चाहती है। क्या आप अब प्रश्न आएगा, क्या ऐसा हो चुका है क्या कि पहले सरकार ने ऐसी घोषणा की थी और उसमें अपना शेयर कुछ रखना चाहती थी? तो इसका उत्तर होगा हाँ। वर्ष 2018 में भी भारत सरकार ऐसा प्रयास कर चुकी थी, लेकिन उस समय इसने कहा था कि हम 76% हिस्सेदारी बेचेंगे और 24% हिस्सेदारी हम अपने पास रखेंगे। हालांकि वो 24% को भी आने वाले समय में बाद में बेचने वाले थे, लेकिन अब क्या हुआ है, सरकार ने घोषित कर दिया है कि 100% हम अपने शेयर बेच रहे हैं। मैं आगे चलकर यह भी बताऊंगा कि सरकार को ऐसा क्यों कहना पड़ा कि हम 100% शेयर बेच देंगे, क्यों नहीं ऐसा कहा कि हम इसको बेच रहे हैं दोबारा, क्योंकि पहली बार जब घोषणा हुई थी, आपको जानकर आश्चर्य होगा, air india को खरीदने के लिए कोई बड़ा व्यक्ति सामने नहीं आया जो खरीद सके, क्योंकि इसके खरीदने के लिए छोटी मोटी रकम की जरूरत नहीं होगी। आप समझ सकते हैं टॉपिक कितना डायनेमिक के साथ साथ कितना इंपॉर्टेंट। आइए मैं आप थोड़ा सा air india के विषय में एक बैकग्राउंड बताता हूं, इससे आपको पता चलेगा और I hope आपका भी इमोशन इससे जुड़ जाएगा कि इस कंपनी को ऐसे बेचा नहीं जाना चाहिए था। लेकिन चूंकि भारत सरकार की भी कुछ अपनी मजबूरियां हैं, साथ ही साथ जो एक बजट का मैनेजमेंट होता है, एक फाइनेंशियल स्टेबिलिटी होती है, बजट को बैलेंस करने के साथ साथ आने वाले समय में पैसे का कहां पर किस तरह से उपयोग किया जाए जिससे सबसे अच्छा आउटपुट प्राप्त हो सके, इसके लिए यह जरूरी भारत सरकार को लग रहा है। सबसे पहले air india. Air india ये भारत सरकार की Flag company है। अब प्रश्न आएगा Flag company कौन सी होती है? Flag company से तात्पर्य उस कंपनी से होता है जिससे किसी देश की पहचान जुड़ी होती है। जैसे हम कहते हैं air india, तो अगर विदेश में कहीं पर कोई व्यक्ति है air india का नाम सुनता है तो उससे एक छवि बनती है भारत सरकार की, एक ऐसे उपक्रम की जो काफी अच्छा परफॉर्म करते हैं। कुल मिलाकर यह भारत सरकार की क्या है, एक Flag company है। इसकी जो स्थापना हुई थी 15 अक्टूबर 1935 में हुई थी और जब स्थापना हुई थी तो इसकी स्थापना एज ए tata airlines के रूप में हुई थी, ना कि air india के रूप में। ध्यान दीजिएगा, इसकी जब स्थापना 1935 में हो रही है तो एज ए tata airlines के रूप में हो रही है, अर्थात हम आजाद नहीं हुए और टाटा ग्रुप के द्वारा यह क्या किया गया, इनोवेशन लाया गया है और वहां से यह हम जो है कि क्या होते हैं, सिविल एविएशन के क्षेत्र में आगे बढ़ते हैं। समय बढ़ा, 29 जुलाई 1946 का समय आया और भारत सरकार ने इसमें 49% हिस्सेदारी अपनी खरीद ली। आगे चलकर 1953 और 54 में भारत सरकार ने अपनी हिस्सेदारी को और इसमें बढ़ा दिया। और आप देखिए पहले ही 49% था, अब हिस्सेदारी अगर और बढ़ा दी जाएगी तो इससे क्या पता चलेगा, अब यह भारत सरकार के अधीन आ चुकी है।
किसी कंपनी पर कितना प्रतिशत शेयर है इसी से डिसाइड होता है वह सरकारी उपक्रम है या प्राइवेट। जैसे अगर 50% से ज़्यादा हिस्सेदारी सरकार की है, मान लीजिए 51%, तो उसको हम क्या कहते हैं, उसमें अधिक हिस्सेदारी सरकार की है और उसके साथ सब कौन सा जुड़ता है, पब्लिक, गवर्नमेंट का जो है कि जुड़ता है। अगर 50% से कम है तो उसके साथ समानतः शब्द जो जुड़ता है वो प्राइवेट शब्द जुड़ता है। कुल मिलाकर यहां पर देखिए क्या हुआ, सरकार ने अपनी हिस्सेदारी और बढ़ा ली। 1980 के दशक तक आते आते अगर देखेंगे तो air india की परफॉर्मेंस बहुत अच्छी थी और एक प्रकार इसकी air india की मोनोपोली थी। मोनोपोली का मतलब कोई भी कंपनी इसके टक्कर में नहीं थी। आप कहेंगे क्या इसकी सर्विसेज इतनी अच्छी थी पहले और अब खराब हो गई? नहीं, ऐसा नहीं था। उस समय यह एकमात्र कंपनी थी। उसके बाद क्या हुआ, हमने इस क्षेत्र को प्राइवेट सेक्टर के लिए जोड़ दिया। 1991 के बाद एयरलाइंस के क्षेत्र में कई कंपनियों ने, निजी कंपनियों ने कदम रखा और जब कदम रखा और उन्होंने अपनी सेवाएं दी तो इसके बाद air india की हालत बिगड़ने लगी। जैसे मान लीजिए अभी मैं किसी चीज़ का प्रोडक्शन करता हूं, मैं बार बार मार्कर ही बेचता हूं, आप लोग परेशान भी होते होंगे, फिर से ही मार्कर बेचता हूं मैं। ये मैं मान लीजिए मार्कर का प्रोडक्शन करता हूं और 10 यूनिट का मैं प्रोडक्शन करता हूं और 10 यूनिट को मैं अपने किसी रेट पर बार बार बेच रहा हूं, लेकिन अगर हो सकता है कोई दूसरा व्यक्ति भी इसमें कदम रखे, हो सकता है 5 रुपये में यह अच्छा मुझसे मार्कर बना सके, तो जब वह अच्छा मार्कर बनाएगा तो उसकी जो है कि सामान की बिक्री क्या होगी, ज्यादा होगी। ठीक यही कंडीशन उस समय तक थी। जब तक निजी क्षेत्र की कंपनियां बहुत ज्यादा मात्रा में नहीं आई थी तब तक air india की कंपनी जो स्टेटस था काफी अच्छा था, सर्विसेज भी लगभग लगभग ठीक ठाक थी। लेकिन 1990 के जो 91 में जो हमने इसको क्या किया, इस क्षेत्र को ओपन किया, उसके बाद से इसकी चुनौतियां बढ़ने लगी। 1990 के दशक के अंतिम समय में इस चुनौती से निपटने के लिए, अर्थात air india जो कि इसकी हालत जो खराब होती जा रही थी, इससे निपटने के लिए डिसइन्वेस्टमेंट कमीशन ऑफ इंडिया का गठन किया गया। डिसइन्वेस्टमेंट का होता है विनिवेश, विनिवेश का मतलब होता है सरकार का जो हिस्सा है उसका कुछ हिस्सा वह प्राइवेट सेक्टर को बेचकर अपनी हिस्सेदारी कम करे, इसको डिसइन्वेस्टमेंट कहते हैं। तो डिसइन्वेस्टमेंट या विनिवेश का मतलब क्या है कि अपनी हिस्सेदारी को कम करना, और ऐसा कमीशन का गठन किया गया। इसने सिफारिश की, किसने? डिसइन्वेस्टमेंट कमीशन ऑफ इंडिया ने, कि सरकार अपनी हिस्सेदारी का कम से कम कर यह 40% तक कर ले, अर्थात लगभग अधिकांश हिस्सा किसको दे दिया जाए, प्राइवेट सेक्टर को दे दिया जाए, और सरकार अपनी हिस्सेदारी 40% तक सीमित रख ले। अब देखिए यहां तो इन्होंने ये बात कर दी, लेकिन यह सफर इतना आसान नहीं था। 1999 से लेकर 2004 के बीच एनडीए की सरकार थी। जिस प्रकार की सरकार अभी है इसी प्रकार एनडीए की सरकार थी और नेतृत्व जो है कि इस समय आप देखेंगे तो अटल बिहारी वाजपेयी जी के पास होगा। इन्होंने क्या किया, विनिवेश करने के लिए प्रयास किए। यहाँ ध्यान दीजिए, विनिवेश शब्द करना है, विनिवेश के कई प्रयास किए, लेकिन जो उस समय जो ब्यूरोक्रेसी के टॉप लेवल के जो ऑफिशियल थे उन्होंने इसमें बहुत ज्यादा सहयोग नहीं किया और इसके वजह से यह प्रक्रिया पूरी नहीं हो पाई। तो साथ ही साथ जो प्राइवेट एयरलाइंस के प्रमोटर की लॉबी भी महत्वपूर्ण भूमिका थी, इन्होंने भी इसका विनिवेश नहीं होने दिया। कारण यह है कि अगर यह जो प्राइवेट एयरलाइंस के जो प्रमोटर्स हैं इनकी इच्छा यह थी कि पहले यह कंपनी अपनी जो सर्विस है, सुविधाएं हैं, जिस प्रकार दे रही उस प्रकार देती रहे, जिससे लोग क्या करें, इसकी सुविधाओं से अच्छी सुविधा जब हमारे पास मिले तो हमारे पास आए और हमारे ग्राहक बन के रह जाए। अगर इसको उसी समय किसी प्राइवेट कंपनी को दे दिया जाता तो चूंकि air india का नाम पहले से था और जो air india को खरीदता और उसके पास क्या होते, अधिक ग्राहक चले जाते और उसको खरीदने के लिए सबके क्षमता से यह बाहर था। तो इसलिए इन्होंने कहा कि ऐसा करते हैं, इस कंपनी को ऐसे ही खस्ता हाल में रहने देते हैं, अगर इसको कोई व्यक्ति लेगा तो हो सकता है उसके पास ज्यादा फायदा मिल जाए। इसलिए इन्होंने जो प्राइवेट एयरलाइंस के प्रमोटर्स थे इन्होंने भी इसकी महत्वपूर्ण भूमिका निभाई कि यह इसका क्या हो जाए, विनिवेश ना हो। 2009 के बाद कुछ ऐसे भी निर्णय लिए गए जिससे क्या होगा, समय जो है कि इसकी परिस्थिति या इसकी जो कंडीशन वो खराब होने लगी। मैं आपको इस पूरे टाइमलाइन इससे परिचित करवा रहा हूं जिससे अब 2020 में ये कंडीशन कैसे क्रिएट हुई है इसको आप समझ लीजिए। 2009 के बाद कुछ ऐसे निर्णय लिए गए हैं जिससे क्या हो गया, air india की स्थिति खराब हो गई। और 2009 के बाद आप देखेंगे, यहाँ पे एक चीज आपको थोड़ा सा करेक्ट करना है, 2009 नहीं ये 2007 है। तो 2007 के बाद कुछ ऐसे निर्णय लिए गए जिससे air india की स्थिति खराब हो गई। इसमें एक था Indian airlines को air india के साथ विलय करना। Indian airlines की स्थिति पहले से खराब थी, इसको air india के साथ क्या कर दिया, मर्ज कर दिया गया, विलय कर दिया गया। आप खुद समझिए कि एक जो air india है यह क्या कर रही है, पहले से चुनौती का सामना कर रही है, और उसके बाद Indian airlines को और आप इसमें ला दीजिए जिसकी स्थिति पहले से ज्यादा खराब है, तो जब इसके साथ इसका विलय कर दिया गया तो जो आपकी air india है इसकी स्थिति और खराब हो गई। साथ ही साथ इसमें अनेक एयरक्राफ्ट और शामिल कर दिए गए, और इसलिए किए गए कि अभी जो air india के एयरक्राफ्ट हैं बहुत अच्छे नहीं है, हम और एयरक्राफ्ट इसमें शामिल कर देते हैं। जब उन्होंने सोचा कि और एयरक्राफ्ट हम शामिल करेंगे तो इससे क्या होगा, इनकी सर्विसेज की क्वालिटी बढ़ेगी और इससे क्या होगा, अच्छा आउटपुट निकलेगा। लेकिन ये दोनों ही रणनीतियां क्या हुई, फेल साबित हुई, और इससे क्या हुआ, कंडीशन खराब होने लगी। वर्ष 2009 में सर्वप्रथम air india की वित्तीय स्थिति की जो खराब स्थिति है, उस समय के जो चेयरमैन थे अरविंद जाधव, उन्होंने कहा कि अब जो air india की कंडीशन इतनी खराब हो चुकी है कि इसको संभालना मुश्किल है। और जब ऐसा इन्होंने कहा तो सरकार ने क्या किया कि इसकी जो प्रमुख समस्या थी, जो चुनौतियां थी, उन पर बिना विचार किए, मैं शब्द कह रहा हूं बिना विचार किए इसलिए कह रहा हूं क्योंकि दरअसल कोर प्रॉब्लम कुछ और थी। कोर प्रॉब्लम क्या थी मैं आगे बताऊंगा कि आखिर इन्होंने जो कोर प्रॉब्लम थी इस कंपनी का उसका समाधान ना करके 30,000 करोड़ रुपए का क्या किया, बेल आउट पैकेज दिया। बेल आउट पैकेज का मतलब होता है ऐसे पैकेज से जिसमें क्या करते हैं, हम किसी चीज को किसी कंडीशन से बाहर निकालने का प्रयास करते हैं। फॉर एग्जाम्पल मान लीजिए मेरे पास एक कंपनी है, वो कंपनी डूब रही है, उसके पास जो है कि उसकी देनदारियां ज्यादा बढ़ रही हैं, तो वह कंपनी दिवालिया हो जाए, बर्बाद हो जाए, अगर सरकार मुझे कुछ पैसे दे तो वह पैसे क्या है, बेल आउट पैकेज है, जो कि ऐसे कंडीशन में दिया जाता है जिससे स्थिति में थोड़ा सा परिवर्तन आ सके। तो 30,000 करोड़ रुपए का क्या किया गया, बेल आउट पैकेज दिया गया, जिससे कोई स्थिति में कोई खास असर नहीं पड़ा क्योंकि कोर प्रॉब्लम ऐसे ही बनी रही। अब देखिए जब कोर प्रॉब्लम ऐसे ही बनी रही तो आगे का समय क्या हुआ, अभी हम आ चुके हैं 2009 में आ चुके हैं। अब देखिए थोड़ा सा 2009 के बाद कंडीशन क्या क्या हुई है, तो इससे चीजें क्या हो जाएंगी, आपको क्लियर हो जाएंगी। 2009 के बाद फिर आता है समय 2013 का। 2013 में एक सिविल, जो आपके civil aviation minister Ajit Singh थे, इन्होंने 2013 में कहा कि air india को बचाने का एकमात्र विकल्प यह है कि इसको प्राइवेटाइजेशन इसका कर दिया जाए। बचाने का मतलब है या तो कंपनी बंद हो जाए, दूसरा यह है कि इसको हम क्या कर दें, इसका प्राइवेटाइजेशन कर दें। ये बात कही जा रही है 2013 में। आगे समय बढ़ा, 2017-18 के वित्तीय वर्ष तक air india के ऊपर 50,000 करोड़ रुपए से ज्यादा का कर्ज हो चुका था, जो कि वर्तमान समय में लगभग 60,000 करोड़ रुपए के घाटे में कन्वर्ट हो चुका है। इसलिए 2017 में सरकार ने अंतिम रूप से यह निर्णय लिया कि इसका निजीकरण किया जाएगा। समय अब देखिए काफी करीब आ रहा, हम 2020 में आने वाले हैं। 2017 में सरकार ने कहा कि अब इसका हम एक ही विकल्प रह गया, हम इसका क्या कर दें, निजीकरण कर दें। बहुत सी कमेटियां बैठी, इसमें जो है कि नीति आयोग तक ने अपनी सिफारिश दी कि इसका क्या किया जाए, अब इसमें इसका निजीकरण किया जाए, विनिवेश किया जाए। मई 2018 में सरकार ने इसका 76%, ध्यान दीजिए 76% शेयर बेचने का प्रस्ताव रखा, लेकिन हुआ क्या, कोई प्रस्ताव लेकर सामने नहीं आया। और इसलिए सामने नहीं लेके आया कि समय देखिए कब है, 2018 का। तो 2018 का जो समय है, इसके बाद क्या है, लोकसभा चुनाव आने वाला। तो कई लोगों ने कहा कि अगर हम मान लीजिए इस कंपनी को खरीद लेते हैं और हो सकता है केंद्र में दूसरी सरकार आ जाए, क्योंकि जो लोग पैसा लगा रहे हैं वो तो हर चीज पर सोचेंगे, तो उन्होंने कहा कि हो सकता है नई सरकार आ जाए, वो पॉलिसी में चेंज कर दे, तो हमें दिक्कत, हमारे पैसे फंस जाए। दूसरा, सरकार अभी क्या कर रही थी, 24% हिस्सेदारी अपने पास रख रही थी। जब 24% हिस्सेदारी अपने पास रख रही थी तो प्राइवेट सेक्टर के लोगों को लगा कि भारत सरकार के पास भले ही 24% की हिस्सेदारी हो, लेकिन हो सकता है वो हस्तक्षेप ज्यादा करे और प्राइवेट सेक्टर जिस तरह से काम करता है उस तरह से काम ना कर पाए। इसके कारण कोई भी प्रस्तावक सामने नहीं आया और जब कोई भी सरकार प्रस्तावक सामने नहीं आया तो फिर से क्या हो गया, फेल हो गया। अब सरकार ने दूसरी बार जो है कि क्या रखा है, इसका 100% शेयर बेचने का प्रस्ताव रखा है। और जब 100% शेयर बेचने का प्रस्ताव था तो ये जो 24% वाला जो डर था वो भी खत्म हो गया। अब कोई चुनाव होने वाला भी नहीं है, परिस्थितियां भी बदल चुकी हैं, तो इस वजह से अब हो सकता है आने वाले समय में इसको खरीदने के लिए क्या किया जाए, आवेदन ज्यादा। आवेदन देने की जो अंतिम तिथि बताई गई सरकार के द्वारा वह है 17 मार्च 2020 तक। और जब 17 मार्च 2020 तक क्या होगा, इसको आवेदन देना होगा। और आगे चलकर यह होगा क्या कि आवेदन में किस व्यक्ति को प्राप्त हो गया है, इसके मार्च के अंत में इसकी घोषणा की जाएगी। मतलब 17 मार्च तक क्या करेंगे लोग, आवेदन करेंगे, लेकिन ये आवेदन में air india किसको प्राप्त हुआ है ये मार्च के अंत तक हो सकता है 30 या 31 मार्च तक इसकी घोषणा कर दी जाए। और जब ये कर दी जाएगी तो यह एक प्रकार का स्ट्रेटेजिक डिसइन्वेस्टमेंट होगा। यह शब्द आपके लिए इंपॉर्टेंट है। स्ट्रेटेजिक डिसइन्वेस्टमेंट को कैसे समझेंगे? अभी मैंने कहा कि 100 रुपए है सरकार का किसी कंपनी में, वह क्या करे, अपना हिस्सा बेच दे। मान लीजिए वह क्या है, 40 रुपए का अपना हम हिस्सा बेचते हैं, यह हुआ डिसइन्वेस्टमेंट। लेकिन जब आप समझिए कि अभी 60 रुपए तो क्या हुआ है, बचा हुआ है सरकार के पास, तो 60 रुपए का जो हिस्सा बचा हुआ है तो सरकार क्या करेगी, प्रबंधन देगी, मैनेजमेंट पे हाथ रखेगी, नजर रखेगी, इस तरह से सभी चीजों को कवर करने का प्रयास करेगी। लेकिन जो स्ट्रेटेजिक डिसइन्वेस्टमेंट होता है उसमें यह किया जाता है कि सरकार प्राइवेट सेक्टर को प्रबंधन, मैनेजमेंट जितने सभी काम है वो सब जो है कि सौंप देती है और उससे अपने आप को बिल्कुल बाहर कर लेती है। तो स्ट्रेटेजिक इन्वेस्टमेंट डिसइन्वेस्टमेंट का मतलब क्या समझना है कि ऐसा डिसइन्वेस्टमेंट जिससे सरकार ने अपने सभी कार्य प्राइवेट सेक्टर को सौंप दिए। चूंकि इस बार 100% हिस्सेदारी बेची जा रही, स्वाभाविक है सरकार का उसमें कोई रोल नहीं रह जाएगा। तो यह था। अब देखिए होगा क्या कि जो व्यक्ति air india को खरीदेगा उसको air india के 125, तो साथ ही साथ air india express की 25 जो है कि प्लेन्स क्या होंगे, प्राप्त होंगे, जो कि अभी रन कर रहे हैं, जो कि काम में है। लेकिन यहाँ पे एक चीज और ध्यान देना होगा कि जो हमारे पास बोइंग 4 बोइंग 474-400 जो जंबो जेट एयरक्राफ्ट हैं यह खरीदने वाले व्यक्ति को नहीं मिलेंगे। ये जंबो जेट एयरक्राफ्ट बहुत बड़े एयरक्राफ्ट हैं जिनकी संख्या 4 है, यह प्राप्त नहीं होंगे। तो साथ ही साथ air india के कुछ ऑफिस जैसे नरीमन पॉइंट जो मुंबई का है, ठीक इसी तरह दिल्ली का कनॉट प्लेस के पास उनका जो ऑफिस है उसको भी ट्रांसफर नहीं किया जाएगा। और जब ट्रांसफर नहीं किया जाएगा तो इसका मतलब क्या है कि air india को बेचा जा रहा है, लेकिन अभी हमने देखा तो उनको जो प्रमुख चीजें मिलने वाली हैं किससे जुड़ने वाली हैं, air india के जो प्लेन्स है वह उनको मिलने वाले हैं। आवेदन देने वाले कंपनी के लिए और व्यक्ति के लिए एक शर्त रखा गया, वो शर्त आपके लिए इंपॉर्टेंट है कि कंपनी का जो नेटवर्थ है वह 3500 करोड़ रुपए होना चाहिए कम से कम, जो कि 2018 में जब सरकार प्रस्ताव लेके आई थी, जिस समय 76% हिस्सेदारी बेच रही थी, उस समय यह जो है कि रकम 5000 करोड़ रुपए रखी गई थी। और क्या रखा गया था, नेटवर्थ। प्रश्न आएगा आखिर यह नेटवर्थ का मतलब क्या होता है। नेटवर्थ का मतलब यह होता है कि कंपनी के जो टोटल एसेट्स हैं, मान लीजिए मेरे पास 100 रुपए हैं, 100 रुपए की संपत्ति है, लेकिन इस 100 रुपए में से हो सकता है 30 रुपए मुझे किसी से मैंने उधार लिए हैं, मुझे देना है, तो 100 रुपए में से अगर मैं 30 रुपए जो कि मेरी देनदारी है उसको घटा दूं तो जो रकम प्राप्त होगी यानी 70 रुपए जो प्राप्त होगा वह क्या होगा, नेटवर्थ कहलाता है। तो नेटवर्थ का मतलब जिस कंपनी का नेटवर्थ कितना हो, 3500 करोड़ रुपए हो या 3500 करोड़ रुपए हो, इसका मतलब क्या है कि यह वह पैसा है जो देनदारी के बाद दिखाई दे रहा है, अर्थात जो इसमें देनदारी का पैसा शामिल नहीं है। तो ये एक कंडीशन यह रखी गई। दूसरा यह रखा गया है कि आपको यह भी पता है कि अभी जो हमारा जो एयरलाइंस का जो क्षेत्र है इसमें 49% जो है कि FDI की अनुमति है, इसलिए कोई विदेशी मालिक 100% इसका शेयर नहीं खरीद सकता, अर्थात उसका मालिक नहीं बन सकता। हाँ, यह जरूर हो सकता है कि यहां पर जो लोग खरीदें वह किसी को अपना पार्टनर इसमें बना ले। एक चीज और रखा गया है कि वो अगर कोई व्यक्ति, मान लीजिए ये व्यक्ति है, ये व्यक्ति क्या करता है कि अगर कोई कंपनी खरीदता है तो ऐसा ना होगा कि आज खरीदा और कल किसी और को बेच दिया है, बेच दे, या फिर कहे कि नहीं हम तो इसको बंद कर रहे हैं। और इसको क्या करना होगा, जो भी व्यक्ति खरीदेगा उसे 3 साल तक चलाना होगा। वह इसलिए 3 साल तक चलाना होगा जिससे ऐसा ना हो कि आज जो है कि भारत सरकार से किसी व्यक्ति ने खरीदा, एक साल बाद उसको लगा कि हम बंद कर दें, और जब बंद कर देगा तो उसमें जो कर्मचारी काम करते हैं वो तो रोड पे आ जाएंगे। इसलिए प्रावधान रखा गया कि कम से कम उसे 3 साल तक चलाना होगा। भारत सरकार इस पर नजर रखेगी, अगर ऐसा कुछ भी होता है जिससे लोगों का रोजगार संकट में पड़ सकता है तो उस पर क्या करेगी, कंट्रोल करने का प्रयास करेगी। हालांकि जो 3 साल तक का प्रावधान है इस पर, इसी को लेकर कई समीक्षक कह रहे हैं हो सकता है इस बार भी यह air india बिक नहीं पाए, लेकिन हमें देखना होगा, चूंकि अभी इसमें जो है कि 17 मार्च तक आवेदन मांगे गए हैं, देखना होगा कि कितना कुछ इसमें होता है। जब ये बिकेगी तो उसके बाद भी मैं आपको कुछ चीज़ों को लेकर जो है कि मैं आपसे इसमें अपडेट दूंगा। अभी तक हमने क्या समझा है? अभी तक हमने ये समझा कि जो air india एक जो है कि अपनी क्या है, एक ऐसी Flag company है जिसने काफ़ी जो है कि अच्छा परफॉर्मेंस दिया है, उसको विनिवेश को लेकर कई प्रयास हुए, कई चरणों में हुए, सरकार ने बेल आउट पैकेज के माध्यम से भी उसको बचाने का प्रयास किया, लेकिन अभी तक क्या हुआ है, उसकी कंडीशन नहीं सुधरी है। जो उसके ऊपर जो कर्ज का जो दायरा है, देनदारी है, वो 60,000 करोड़ रुपए तक पहुंच गया है और इससे भारत सरकार ने डिसाइड किया है कि अब हमें क्या करना है, इसको 100% बेच देना। देखिए, मैंने एक शब्द आपको बीच में यूज किया था कि भारत सरकार ने जो कोर प्रॉब्लम थी उसका समाधान ना करके बेल आउट पैकेज पर काम चलाया। तो दरअसल होना क्या चाहिए था कि जिस समय बेल आउट पैकेज दे रहे थे उस समय सरकार को कुछ और भी करना चाहिए था, तो शायद जो है कि इसकी कंडीशन सही हो पाती, क्योंकि समीक्षक इस समय भारत सरकार की इस पॉलिसी का भी आलोचना कर रहे हैं। क्या आलोचना कर रहे हैं वह मैटर नहीं करता, लेकिन उनके तर्क जो है हमें थोड़ा सा देखने होंगे। ये इससे ये होगा कि आप क्या करेंगे, इसकी समीक्षा कर पाएंगे कि इसको बेचा जाना चाहिए था या नहीं बेचा जाना चाहिए। इसमें एक काम हो सकता था, वो है कि प्रोफेशनल मैनेजमेंट को और इफेक्टिव किया जाए और उनकी जो लीडरशिप है उसको मजबूत किया जाए। यहाँ पर एक शब्द देखिए, प्रोफेशनल मैनेजमेंट और इफेक्टिव लीडरशिप का मतलब क्या है कि जब भारत सरकार के जो आप पीएसयू की कंडीशन देखेंगे तो इसमें क्या होता है, जो उनके बोर्ड के मेंबर होते हैं या उसको जो लीड करने वाले लोग होते हैं, कई बार उनके पास जो मैनेजमेंट का स्किल होता है वह प्राइवेट सेक्टर में जो लोग हैं उनसे कम होता है, या उनकी जो लीडरशिप होती है बहुत इफेक्टिव नहीं होती। तो भारत सरकार ने इस प्रकार का कोई बहुत बड़ा परिवर्तन नहीं किया और जिसकी आवश्यकता थी कि वो करते, ना कि बेल आउट पैकेज देते, यह कुछ समीक्षक कह रहे हैं। ठीक इसी तरह से फाइनेंशियल पैकेज के साथ साथ प्रतिदिन होने वाला जो राजनीतिक हस्तक्षेप से मुक्ति इस कंपनी को नहीं मिली। एक तरफ सरकार पैसा दे रही है, दूसरी तरफ राजनीतिक हस्तक्षेप बना हुआ है, और राजनीतिक हस्तक्षेप आपको पता है किसी भी संस्था संगठन की क्या करता है, परफॉर्मेंस को कम करता है, इससे मुक्ति इसको नहीं मिली। साथ ही साथ जो वर्क कंडीशन है और पे पैकेज है उसको अच्छा नहीं किया गया। वर्क कंडीशन और पे पैकेज से तात्पर्य जो उसके इंप्लॉय हैं उनको अगर अच्छा क्या होता, वर्क कंडीशन मिलती, उनको समय पर अच्छा जो है कि पे पैकेज मिलता, स्वाभाविक है वह अपनी परफॉर्मेंस ज्यादा देते, अच्छा करने का प्रयास करते। लेकिन हमने क्या सोचा कि बेल आउट पैकेज से देकर इस कंपनी को हम क्या करेंगे, वो बचा लेंगे, यह ऐसा संभव नहीं हो पाया।
कुल मिलाकर इससे क्या हुआ, कई चुनौतियां आई और उसका परिणाम अब हमारे सामने दिखाई दे रहा है। जैसा कि मैंने कहा कि कुछ लोगों का इससे क्या है, भावनात्मक लगाव है और वह क्या है, अगेंस्ट है इस डिसइन्वेस्टमेंट के। वह क्यों है कि इसका दरअसल जो पिछला जो समय रहा है बहुत शानदार रहा है और जैसा कि मैंने बताया कि भारत सरकार की Flag company है, अगर यह जो इसकी भूमिका एक आपको अंगरक्षक की भूमिका में दिखाई देगी। अगर आपने एयर लिफ्ट मूवी देखा होगा तो उसमें क्या होता है, इराक ने कुवैत पर जब हमला कर दिया तो क्या हुआ था, 1,75,000 लोगों को बचाने में सामने आया air india. इससे क्या हुआ है, लोगों के भावनात्मक लगाव जुड़े। ये एक घटना नहीं है, कई बार ऐसी घटनाएं हो चुकी हैं जो कि आपके जैसे कुवैत से जब लोगों को बचाया जा रहा है तब देखिए ऐसी कई घटनाएं हो चुकी हैं कि जब air india ने क्या किया है, लोगों को बाहर से बचाया है। कई बार ऐसी कंडीशन हो जाती है कि वहां से लोगों को तुरंत बाहर निकालना होता है और air india सामने आती है, स्वाभाविक है भावनात्मक लगाव होगा। ठीक इसी तरह से जो air india से जुड़े यूनियन है वो भी इसका क्या कर रहे हैं, विरोध कर रहे हैं। पुराने जो कुछ सफल चेयरमैन हैं उनका भी मत है air india की इस परिस्थिति से जो आई है, जो कंडीशन आई है, जिसना उसका खराब परफॉर्मेंस है, उसको अन्य माध्यमों से भी बाहर निकाला जा सकता है, अर्थात उसको बेच देना ही एकमात्र विकल्प नहीं है। और यह क्या है, जो उसके सफल चेयरमैन रहे हैं वह उनका कहना है। कुल मिलाकर अगर यह भारत सरकार ऐसा कर रही है तो जो समीक्षकों का मत है कि क्या होगा, उसे कुछ आंकड़े स्पष्ट करना चाहिए और ये आंकड़े इसलिए स्पष्ट करना चाहिए जिससे देश की जनता को इस पे जो भावनात्मक लगाव है, इसके पीछे जो इमोशन जुड़ा है वह समझ में आए कि यह क्यों ऐसा जरूरी हो गया था। इसमें कौन कौन से चीजों को भारत सरकार की जिम्मेदारी बनती है कि वो सामने रखे कि विनिवेश से क्या होगा, क्या स्थिति बदल जाएगी या फिर हम एक कंपनी को बेचकर दूसरी कंपनी को भी बेचने की ओर अग्रसर हो जाएंगे। रणनीति क्या होगी? रणनीति का मतलब यह है कि आखिर जो पैसे आप बेच रहे हैं किस तरह से पैसे प्राप्त होंगे, किस तरह से पैसे आप खर्च करेंगे और उन पैसों को किस तरह से कहां पे खर्च किया जाए। दूसरा, अगर अब यह एक जो है कि यह इन्होंने कहा कि यदि नहीं किया गया था तो क्या होगा, इनका एक प्रश्न है समीक्षकों का, इस पर हम नहीं ध्यान दे सकते क्योंकि मैंने आपको बताया कंडीशन कितनी वर्ष हो चुकी है। क्या अन्य विकल्प तलाश लिए गए हैं, ये भी भारत सरकार को क्या है जवाब देना चाहिए, ऐसा कुछ समीक्षकों का मानना है। कुल मिलाकर air india की कंडीशन को हमने देखा कि क्या हुआ, हमें पता चला कि 1935 से काम करने वाली कंपनी वर्ष 2020 तक आते आते दम तोड़ने की कगार पर आ गई है। और इसके पीछे जो रिस्पॉन्सिबल लोग हैं, चाहे वह भारत सरकार से जुड़े हुए उस समय के जो मंत्रीगण रहे हैं वह हो या फिर इसको लीड करने वाले लोग हैं, दोनों पर प्रश्न चिन्ह उठता है कि क्या इसको बचाया नहीं जा सकता था, क्या समय पर जिस तरह के हमें एक्शन लेने थे हम ले पाए या नहीं ले पाए। और इसी तरह से क्या है, अब कंडीशन ये आ गई है कि भारत सरकार इसको बेचने का प्रयास कर रही है। I hope आप समझ पाए होंगे कि ये पूरा जो सफर है कितना महत्वपूर्ण और आपके लिए जानना कितना जरूरी था। इससे यह होगा आने वाले समय में आप ये समझ पाएंगे कि इस तरह की जब भी चीजें होती हैं तो उनका एक बैकग्राउंड होता है, उस बैकग्राउंड को आपको समझना है। यह इकोनॉमी के पॉइंट ऑफ व्यू से क्या है, काफी इंपॉर्टेंट है। अब देखिए, मैं एक प्रश्न बता रहा हूं जो मुख्य परीक्षा का, जैसा कि आप मुझसे कहते हैं कि मैं प्रश्न बता दिया करूं, तो एक प्रश्न जो बन सकता है वो ये है कि air india का प्राइवेटाइजेशन क्या आने वाले समय में अन्य पीएसयू जो पब्लिक सेक्टर यूनिट्स के हैं, जो कंपनियां हैं, उनकी स्थिति में कोई परिवर्तन लाएगा या इससे कुछ सीख लिया जा सकता है या नहीं। एक तो प्रश्न ये बनेगा। दूसरा प्रश्न ये बन सकता है कि जो आपके जो air india है और air india की जो कंडीशन खराब हुई है, इससे हमें क्या सीख लेनी चाहिए, इसका भी प्रश्न का उत्तर मैं आपको दे चुका हूं। तो ऐसे एक दो तीन प्रश्न बनेंगे जिनका आप फ्लो चार्ट बनाकर आप अपनी प्रैक्टिस कर सकते हैं। I hope जब आप पूरे चीज को आप समझने का प्रयास करेंगे तो आपके दिमाग में एक अच्छा इमेज बन पाया होगा। आइए हम बात करते हैं अपने दूसरी खबर पर। हमारी जो दूसरी खबर है वह है देशद्रोह से संबंधित। आपको पता है, स्क्रीन पे एक इमेज मैं दिखा रहा हूं। इस व्यक्ति का नाम है शर्जील इमाम। इसको कल अरेस्ट किया गया है और आरोप है देशद्रोह का। तो इस खबर में मैं इसका चित्र इसलिए दिखा रहा हूं ताकि आपको पूरी इमेज क्लियर हो जाए कि घटनाक्रम कैसे कैसे हुआ और इससे विवाद कौन कौन से उपज रहे हैं और ऐसे ही विवाद पहले कौन कौन से उपज चुके हैं और इनके पक्ष और विपक्ष में कौन कौन से तर्क दिए जाते हैं। पक्ष और विपक्ष का मतलब है देशद्रोह से संबंधित केस से आखिर होता क्या है और इसके पक्ष और विपक्ष में किस प्रकार के तर्क हमारे सामने आ रहे हैं। आइए एक एक करके मैं आपको इस चीज से विश्लेषित करता हूं। सबसे पहले आपकी स्क्रीन पर एक इमेज दिखाई दे रहा है जो लिखा हुआ है विरोध प्रदर्शन बनाम देशद्रोह, और इसमें IPC की धारा 124 का सब क्लोज 1 ए दिखाई दे रहा है, अर्थात IPC की धारा 124 का सब क्लोज ए जो है कि कानून के तहत जो देशद्रोह है उससे संबंधित है। आपको पता है 28 जनवरी 2020 को दिल्ली पुलिस ने बिहार के जहानाबाद जिले से दिल्ली के शाहीन बाग विरोध प्रदर्शन का एक यह जो व्यक्ति है सह समन्वयक था और इसने एक भड़काऊ भाषण दिया था और इस व्यक्ति का नाम है शर्जील इमाम और इसको IPC की धारा 124 ए के तहत गिरफ्तार किया गया है। शर्जील इमाम जो कि बिहार के जहानाबाद जिले का रहने वाला है और इसने स्टूडेंट आईआईटी से पढ़ाई की है, काफ़ी हाईली क्वालिफाइड है, यह विदेश में भी जो है कि जाकर यूनिवर्सिटी में काम कर चुका है और फिलहाल जेएनयू से क्या कर रहा है, यह पीएचडी कर रहा है। इसका मैं मतलब सिर्फ इसलिए बता रहा हूं, कई बार क्या होता है देशद्रोह से बचने का एक आसान सा विकल्प होता है कि कह दिया जाता है कि हमें तो ऐसा पता ही नहीं था कि इस प्रकार का कोई कानून है। और आपको पता है अगर किसी व्यक्ति को किसी कानून की जानकारी नहीं है, हकीकत में नहीं है, तो उसके ऊपर उसी तरह से सजा नहीं लग सकती है। ये हकीकत, जब उसी तरह की सजा नहीं लग सकती तो कई लोग क्या कहते हैं कि नहीं हमने तो ऐसा बोला ही नहीं, अगर हमने ऐसा बोला है तो हमें ऐसा पता ही नहीं था कि ऐसा नहीं बोलना है। कुल मिलाकर ये व्यक्ति क्या है, हाईली क्वालिफाइड है।
16 जनवरी 2020 को CAA अर्थात सिटीजन अमेंडमेंट एक्ट और NRC के विरोध में इसने जनता को भड़काने वाला तथा देश को बांटने वाला भाषण दिया, ये पुलिस कह रही है। इसने कहा क्या है वह सुन लीजिए, जो कि ऑन रिकॉर्ड काफी आपके वीडियो में मिल जाएगा। यह कहा इसने कि अगर 5 लाख लोग हमारे पास संगठित हो तो हम हिंदुस्तान को स्थायी रूप से अलग कर सकते हैं। और इसने जो यह स्पीच दी है यह शाहीन बाग में दी है। और जब शाहीन बाग में इसने यह स्पीच दी, इसका मतलब क्या है कि यह कह रहा है कि शाहीन बाग को हम हिंदुस्तान से अलग कर सकते हैं। इससे क्या पता चला कि यह देश बांटने की बात हो रही है। और इसी चीज को आधार बनाकर पुलिस ने क्या की, FIR की है और उसमें जो धारा आरोप लगा है वह क्या लगा है, देशद्रोह का लगा। और यह इसका एक चीज और है कि इसने जो है कि इसके ऊपर देश विरोधी गतिविधि चलाने का भी आरोप लगा है। मतलब एक तो इसने स्पीच दिया और यह कहा गया है कि जो CAA और NRC के विरोध में क्या कर रहा है, यह लोगों को संगठित कर रहा है और देश विरोधी गतिविधियां चला रहा है, यह आरोप है। एक चीज और मैं ध्यान दीजिएगा, मैं आपसे फिर से अपील कर रहा हूं कि किसी व्यक्ति पर आरोप लगना और सिद्ध होना अलग अलग बात है। यह बाद में सामने आएगा कि आखिर हुआ क्या था, पूरा घटनाक्रम क्या है। तो आपको किसी को गाली गलौज करने की जरूरत नहीं है। मैं कई बार आपके कमेंट देख के दुखी होता हूं कि आप तुरंत जो है कि क्या करते हैं, उस पर गाली गलौज पर उतर आते हैं। एक स्टूडेंट के लिए शोभा बिल्कुल भी नहीं देता। कुल मिलाकर इस पर देशद्रोह का क्या लगा है, आरोप लगा है और इसी IPC की धारा 124A के तहत इसको गिरफ्तार किया गया है। अब 124 धारा है, ये आखिर आपको जानना होगा आखिर है क्या और इसमें होता क्या है। तो जो आपका IPC की धारा 124A है, इसको पहली बार 1860 और 61 में लाया गया था और उस समय कौन सा ब्रिटिश सरकार थी। इसी से पहले आपको पता है 1857 का विद्रोह हो चुका था और इस विद्रोह के माध्यम से हमने अंग्रेजों को बाहर करने के लगभग अपने तरफ से यथासंभव प्रयास किए थे। हालांकि हम लोग बहुत ज्यादा जो है कि सफल नहीं हो पाए, लेकिन बावजूद उस समय की जो ब्रिटिश सत्ता की जो है कि क्या हो गई थी, नींव हिल गई थी। और उसके बाद से काफी परिवर्तन किए कानून को लेकर, सेना में भर्तियों को लेकर, और सेना में कौन व्यक्ति किस पद पर होगा, कितना अनुपात होगा, इस सब चीज आप लोग मॉडर्न हिस्ट्री में पढ़ चुके हैं। तो उस समय इस कानून को लाया गया था और इसका जो उद्देश्य था वह था स्वतंत्रता सेनानियों के ऊपर नजर रखना और उनकी गतिविधियों को रेगुलेट करना। इसी के तहत बाल गंगाधर तिलक और महात्मा गांधी पर कई बार जो है कि केस लगा। आपने ये जो स्टोरी बाल गंगाधर तिलक और गांधी के ऊपर जब ये आरोप लगा, उनके जो स्टेटमेंट उन्होंने कोर्ट के सामने दिए कि हमें अगर ऐसा समझा जाता है, ऐसा हमने किया है तो जो है कि हम इसको अपने ऊपर स्वीकार करते हैं, और उन्होंने जो है कि इस चीज़ को डिनाई करने से मना कर दिया कि नहीं, हम ऐसा नहीं कर रहे थे। कुल मिलाकर काफ़ी इंटरेस्टिंग स्टोरी है जो कि आपने मॉडर्न हिस्ट्री में पढ़ा होगा।
इस तरह से अगर हम देखें तो यह कानून क्या बना था, 1860 और 61 में बना था। इसमें कहा क्या गया है, ये इसमें कहा गया है कि अगर बोलकर, लिखकर या अन्य माध्यम से आप सरकार के विरुद्ध लोगों को भड़काते हैं या देश के विभाजनकारी मत को प्रचारित करते हैं तो आपको धारा 124A के तहत यह गंभीर अपराध है और इसके तहत आपको जुर्माना, 3 साल तक की सजा या अथवा उम्र कैद तक हो सकती है, यह कहा गया। अर्थात अब कैसे कहेंगे आप देशद्रोह से संबंधित कोई केस बनता है या नहीं बनता, उसमें क्या है, आप अगर बोल रहे हैं, लिख रहे हैं या अन्य माध्यम से सरकार के विरुद्ध आप क्या कर रहे हैं, उसको भड़का रहे हैं और देश में विभाजनकारी प्रवृत्ति को बढ़ावा दे रहे हैं, तो क्या है, देशद्रोह है। और देशद्रोह का मोटो अगर देखे जाए, उद्देश्य देखा जाए तो क्या है, देश को संगठित रखना, इसको टूटने से बचाना। स्वाभाविक है हर सरकार यह प्रयास करती है। यद्यपि समय समय पर इस पर यह जो कानून है इस पर क्या हुआ, समीक्षकों द्वारा सवाल उठाए गए हैं जिसके संदर्भ में निम्न तर्क दिए जाते हैं। ये जो तर्क है आपके लिए काफी महत्वपूर्ण है, क्योंकि जब भी आप मुख्य परीक्षा में लिखेंगे ऐसा नहीं पूछेगा कि आप क्या करिए कि आप जो है कि देशद्रोह, किसी व्यक्ति का नाम लेके कह देगा कि वो देशद्रोही आप प्रूव करिए, ऐसा नहीं पूछेगा। पक्ष और विपक्ष में क्या होगा, तर्क पूछेगा और आपका स्टैंड वह जानना चाहेगा। तो आपको अब देखिए, यह ब्रिटिश काल का कानून है और इसे स्वतंत्रता सेनानियों को रोकने के लिए किया गया था। अब आजाद भारत में जबकि लोगों को अनुच्छेद 19 के तहत बोलने की आजादी है, अभिव्यक्ति की आजादी है, ऐसे समय में यह कानून जरूरी नहीं है, इसको हटा देना चाहिए। एक तर्क यह है। पंडित जवाहरलाल नेहरू भी इसकी आलोचना करते हुए इसकी जो है कि उन्मूलन की बात कह चुके हैं। और यह लोग कहते हैं कि 10 वर्ष पहले ही इस कानून का जो जनक है ब्रिटेन, उसने अपने यहाँ इस कानून को क्या कर दिया, समाप्त कर दिया है। जब इसने अपने यहाँ कानून समाप्त कर दिया तो हम क्यों ढोएं, यह इसको कहा गया है। सरकार की नीतियों को आलोचना करना देशद्रोह नहीं है। इस पर जो कि मेनका गांधी का जो केस आया था उसमें सुप्रीम कोर्ट ने भी यह कहा था कि आप जो देशद्रोह कह रहे हैं तो देशद्रोह में आलोचना शामिल नहीं होती है। अब देखिए इसके आपको क्या कर पता चलना है, इसके निगेटिव तर्क है। निगेटिव तर्क में कौन कौन सा आया कि ये पुराना कानून है, उस समय का इसको हटा दिया जाना चाहिए, जिन्होंने बनाया उन्होंने हटा लिया, हम इसको क्यों ढो रहे हैं। और साथ ही साथ उन्होंने कहा कि जो सुप्रीम कोर्ट कह रहा है कि जो आपका मेनका गांधी वाला केस है 1978 का, कि इसमें जो अगर सरकार की कोई व्यक्ति आलोचना करता है तो वो देशद्रोह नहीं है। गृह मंत्रालय के आंकड़े बताते हैं कि 2014 से लेकर 2016 के बीच 179 लोगों के ऊपर क्या किया गया, इसके तहत यह मुकदमा किया गया। लेकिन ध्यान दीजिए मात्र 2 लोगों को ही क्या किया गया, इसके तहत दोषी पाए गए। अर्थात ये जिन लोगों के ऊपर यह केस दर्ज हुए उसमें से मात्र 2 लोग दोषी पाए गए। तो कहीं ना कहीं देशद्रोह का ये जो आरोप लगता है उसकी जो वस्तुनिष्ठता है वह बिल्कुल क्लियर नहीं है। आप किसी चीज को जो कहते हैं देशद्रोह हो सकता है वह देशद्रोह ना हो, और ये क्या होता है, कोर्ट के सामने जाता है और कोर्ट अपने आधार पर, तथ्यों के आधार पर यह देखती है कि किसी व्यक्ति ने देशद्रोह की गतिविधि में शामिल हुआ है या नहीं हुआ। सरकार इसका प्रयोग अपनी सुविधा अनुसार भी कर सकती है, इसलिए भी इसको कह रहे हैं कुछ लोग हटा देना चाहिए। देखिए इन्होंने कहा कि सर सुप्रीम कोर्ट कह चुका है आलोचना देशद्रोह नहीं है, इसलिए आप हटा दो। इन्होंने कहा कि आप देख लो कन्विक्शन रेट, कन्विक्शन रेट का मतलब आरोप सिद्ध होना, 189 लोगों में सिर्फ मात्र 2 लोगों के ऊपर सिद्ध हुआ, इसलिए आप इस कानून को हटा दो। और इन्होंने कहा कि अगर यह कानून है तो इसका दुरुपयोग होता है, और इसके लिए एग्जाम्पल दे रहे हैं, तमिलनाडु के कुडनकुलम में एक गांव पर इसका इस्तेमाल किया गया क्योंकि वह लोग परमाणु संयंत्र लगाने का विरोध कर रहे थे। चूंकि उन लोगों के ऊपर क्या था, डर था कि परमाणु संयंत्र से रिसाव हो सकता है, उससे प्रभावित हो सकते हैं, तो विरोध कर रहे थे। और इनका क्या था, एक जो है कि अपनी रक्षा के लिए इस प्रकार का विरोध प्रदर्शन करना, आने वाले समय में कोई ऐसा संकट ना हो जाए उसके लिए विरोध प्रदर्शन करना, इनका क्या है, अनुच्छेद 19 के तहत क्या है, बोलने आजादी, अभिव्यक्ति की आजादी के तहत संगठित होना और जो है कि विरोध करने की आजादी के अनुकूल है। तो इसको क्या करना चाहिए, सरकार ने इसका प्रयोग किया और जब प्रयोग किया तो आरोप वह कौन सा माध्यम चुना, 124 का ए, अर्थात देशद्रोह। अर्थात सरकार क्या कर सकती है, इसका दुरुपयोग भी कर सकती है, इसलिए इसको क्या किया जाए, हटा दिया ना जाना चाहिए। अब तो ये तो देखा हमने कानून के विपक्ष में तर्क, अब थोड़ा सा पक्ष में तर्क देखते हैं। क्योंकि आज भी कई राज्यों में उग्रवादी समूह हिंसक तरीके से अलगाववादी राजनीति करते हैं, इसलिए इसकी प्रासंगिकता अभी बनी हुई। जैसा कि मैंने आपको कल बोडोलैंड से संबंधित इशू बताया, तो जो बोडोलैंड से संबंधित इशू था, बोडोलैंड से जुड़े हुए कई ऐसे संगठन थे जो हिंसक माध्यम से क्या कर रहे थे, अपनी मांगों को मनवाने का प्रयास कर रहे थे। नक्सलवाद को हमने देखा, जम्मू कश्मीर में देख रहे हैं, पूर्वोत्तर में देख रहे हैं, बहुत से ऐसे समूह है, संगठन है। अगर हमारे पास एक कानून नहीं होगा तो क्या करेंगे, अपना झंडा लेकर घूमेंगे, और यह कहीं ना कहीं किसी भी देश के लिए क्या है, बहुत बड़ी चुनौती है, इसलिए यह आज भी जरूरत है। समीक्षकों का एक वर्ग यह भी मानता है कि अगर न्यायपालिका की जो अवमानना करने पर दंड दिया जाता है तो सरकार की अवमानना करने पर या उसके कार्य में दखल देने, उसकी आलोचना करने पर भी क्या हो, जो है कि सजा का प्रावधान अगर है तो ये ठीक है। हालांकि यहां पर थोड़ा सा ध्यान दीजिएगा, न्यायपालिका अलग है, सरकार अलग है। सरकार हमारे आपके द्वारा चुनकर चलाई जाती है। अगर सरकार कोई ऐसी विधि बनाती है जो हमारे ही खिलाफ है तो हमें बोलने की आजादी होनी चाहिए। अब देखिए, कि केदारनाथ सिंह बनाम बिहार राज्य 1962 में सुप्रीम कोर्ट ने कहा कि आलोचना करना राजद्रोह नहीं है, किंतु यह धारा अब भी अप्रासंगिक नहीं है। अर्थात यह नहीं कहा जा सकता कि इस धारा को अब समाप्त किया जाए, यह सुप्रीम कोर्ट खुद कह रहा है। मेनका गांधी वाले केस में सुप्रीम कोर्ट ने कहा कि आलोचना करना देशद्रोह नहीं है, लेकिन इसने कहा कि कोई व्यक्ति अगर देशद्रोह करता है तो वह देशद्रोही माना जाएगा। इस पे आप इस कानून को, यह जो आपका 124A है, इस धारा को आप हटा नहीं सकते और यह समय नहीं है कि हटा दिया जाए क्योंकि ऐसा जो है कि दिखाई नहीं दे रहा। तो इस तरह से क्या हुआ, सुप्रीम कोर्ट ने कहा कि हाँ ये एग्जिस्ट कर सकता है। आगे बढ़े तो रमेश थापर बनाम भारत संघ में संदर्भ में हाईकोर्ट ने कहा था कि सरकार किसी पुस्तक पर इस आधार पर प्रतिबंध नहीं लगा सकती कि उससे कानून व्यवस्था बिगड़ सकती है। कई बार आपने देखा हो कई पुस्तकें जारी होती हैं और जब पुस्तकें जारी होती हैं तो उसमें कुछ ऐसा कंटेंट होता है, ऐसा साहित्य हो सकता है जिससे अलगाववाद की भावना हो, तो सरकार जो है कि उसमें सरकारें प्रतिबंध लगा दें। तो यहाँ पे जो कोर्ट और सुप्रीम कोर्ट का स्टैंड है वह है कि जो आपको अधिकार है कि आप क्या कर सकते, किसी देश पर देशद्रोह का केस लगा सकते हो, ये ठीक है, आपके लिए हम मानते हैं ये जायज है, आप देशद्रोह का केस लगा सकते हो, लेकिन इसका मतलब ये नहीं है कि आप हर किताब, हर साहित्य, हर चीज को आप सेंसरशिप करो, ये भी क्या है, ठीक नहीं है। अर्थात अगर आप पूरे चीज को, घटनाक्रम को समझ रहे हैं तो सरकार के प्रति जो सुप्रीम कोर्ट का नजरिया है कि आप देशद्रोह के कानून का यूज करो, लेकिन उसका मनमाना यूज आपको नहीं करना। ये नहीं कि किसी ने आलोचना की आपने देशद्रोह के आरोप में डाल दिया, ऐसा आप नहीं कर सकते कि कोई साहित्य है और उसमें कुछ ऐसा है जिससे क्या हो सकता है, कानून व्यवस्था बिगड़ सकती है और आप उसको आधार पर उस पर देशद्रोह का केस लगा दो, ऐसा नहीं हो सकता। 1982 के पी अलावी वर्सेस केरल राज्य तथा 1995 के बलवंत सिंह एवं ABR बनाम पंजाब राज्य में उच्चतम न्यायालय ने स्पष्ट किया कि सरकार की आलोचना करना जो है कि राजद्रोह नहीं है। इससे ये समझ में आता है कि आलोचना अलग है, राजद्रोह अलग है। अब जो शर्जील इमाम की गिरफ्तारी हुई है, शर्जील इमाम को प्रूव करना होगा कि उसने जो है कि राजद्रोह नहीं किया है, उसने क्या किया, सरकार की आलोचना की है। और पुलिस इस पर क्या करेगी, जो उसने FIR दर्ज किया है उसकी चीज को क्या करेगी, स्पष्ट करने की बात करेगी। अगर हम इसके विषय में अभी हमने क्या समझा कि सुप्रीम कोर्ट कह रहा है कि ठीक है आप 124A का यूज करो, लेकिन मनमाना यूज नहीं करना है, आलोचना पर देशद्रोह नहीं बनता है। हालांकि शर्जील इमाम के खिलाफ जो एविडेंस है उससे लग रहा है कि राजद्रोह का केस बनेगा, क्योंकि उसने असम के क्षेत्र में असम के जो है कि क्षेत्र को लेकर भी उसने कई स्टेटमेंट दिए, जिसमें यह कह रहा है कि वहां पर भारतीय फौजों को पहुंचने ना दिया जाए, रास्ते ब्लॉक कर दिए जाए, रास्तों को काट दिया जाए, इस प्रकार के स्टेटमेंट। और स्वाभाविक है भारतीय आर्मी को रोकना और उस किसी क्षेत्र को भारतीय आर्मी से रोक कर आज़ाद करवा लेना, ये क्या है, एक तरह का दिखाई देता है कि देशद्रोह का मामला बनेगा। लेकिन आने वाले समय में कौन कौन से अन्य तथ्य आते हैं उस पर हम देखेंगे। अभी देखिए, एक आपको पता है एक विधि आयोग होता है, उसका भी स्टैंड समझ लीजिए, जिससे आप फाइनल कंक्लूजन निकाल सकें कि आखिर यह जो है कि राजद्रोह का जो केस है इसमें कितना जो है कि सचेत रहने की जरूरत है। पिछले 50 वर्षों में विधि आयोग ने 3 बार इस पर अपना मत दिया है। पहली बार उसने 1968 में कहा था कि इससे अभी हटाना नहीं चाहिए, 1968 में कह रहे हैं कि अभी ऐसी कंडीशन नहीं आई है किसको हटा। दूसरी बार 1971 में कह रहे हैं कि इसे और व्यापक करके संविधान में जोड़ दिया जाए, साथ ही कार्यपालिका, न्यायपालिका, विधायिका तक इसे विस्तृत कर दिया जाए। 1968 में इन्होंने क्या कहा कि अभी नहीं हटाना चाहिए। 1971 में कह रहे हैं कि इसको और व्यापक करो, इसको और मजबूत करो। तीसरी बात 2018 में इसने कहा, विधि आयोग ने इस पर पुनः विचार करके इसको निरस्त कर दिया जाए, यह विधि आयोग कह रहा। अब आपके ऊपर जिम्मेदारी है, चूंकि आप भी आंदोलन करते हैं, आपके बीच के लोग आंदोलन करते हैं, कई लोगों का उद्देश्य नेता बनना होता है, कई लोगों का भड़काऊ भाषण देना होता है, कई लोगों का अपनी कम्युनिटी और या किसी क्षेत्र की संकीर्णता को दिखाना होता है, वह उनका एजेंडा है। लेकिन आप क्या सोचते हैं, ये आपको क्या करना है बताना। तो यह पूरा जो मामला था, मैंने इसमें यह समझाने का प्रयास किया कि दरअसल राजद्रोह है क्या, उसकी प्रक्रिया क्या है, कैसे रही है, उसका इतिहास क्या रहा है और वर्तमान स्वरूप में उसमें किस प्रकार के तर्क दिए जा रहे हैं, उन तर्कों में समीक्षक क्या कह रहे हैं, कौन से तर्क दे रहे हैं, सुप्रीम कोर्ट और हाई कोर्ट का स्टैंड क्या रहा है और विधि आयोग ने क्या कहा है। अब आपको अपना क्या करना है, राय और मत बनाना। स्टूडेंट, आज के लिए इतना ही। Thank you so much.